जहीं दोस्तों वेलकम बैक टु ले चैनल दे रेल यात्री दोस्तों आज की जो एक घटना है ये बहुत ही अजीब घटना है और महिला यात्री के साथ हुई है दरसल नशे में धुट टिकेट चेकिंग स्टाफ में से रेलवे के एक एम्पलॉई ने ये घटना की है और इन् है क्रिशना राजपुरम यहां पर टिकेट चेकिंग स्टाफ में से ये जो एम्पलॉई है ये नशे में धूत हैं और साथी में टिकेट चेक कर रहे थे इन महिला से इन्होंने टिकेट मांगा इनके पास टिकेट था जो इनके को पैसिंजर थे महिला के वो बता रहे हैं कि कि इन्हों ने उनके साथ बस लूकी करने की कोशिच भी की है पूरा मामला क्या है आप पहले वीडियो देख लो उसके बाद हम लोग बाचित करते हैं यहां पर क्या गरबढ हुई और किसकी जब से जादा गलती है आप कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आपको क्या लगता है फिलाल आप लोग वीडियो देखिएं कि आपको को लूगता है जैब नापल देखिएं आप लगतागां लू राभ लोगता है आपको कुछी जादि अच बाचेट करते है जल्यागन फिल्वागन बुलिगणाट सब्सक्षिएं पूलिग जादेखिएं और गुवलीग देखिएं भी लोगता हम दिखिएं एग अजम पांचे समुरोपूड़। व्याट था संवल्ण पांचे सबस्पूंग। भीर था संवल्टा था संवल्टाएं यहार उर आपर मुंश्राए याणिघ著 मीर मेध। एक अश्वच्छ संवाइब करनगा ए था तक बीड़िया। मैं आपन लो हुआ है। नियुद जाए। मैं आपने। फ्रिकस्ट में प्राइब कर दो हम को बाइब के आपए। दोस्तों हर घटना के दो पहली होते हैं यह होता है यह जो पैसेंजर थी इनके पास ओनलाइन वाला जनरल टिकट होगा और उसको लेकर यह AC में चड़ गई होगी और यह जो टिकेट चेकिंग स्टाफ में महाशे थे जो नशे में दूद थे इन्होंने उनके साथ बज से लुकी की दोस्तों अगर कोई भी एंप्लॉई नशे में है और अपनी जॉब कर रहा है तो वो कहीं पर भी allowed नहीं है चाहें railway हो या private sector हो और जो यह भाई साथ कर रहे हैं यह 100% गलत है और यह अगर नशे में नहीं होते तो शायद यह भाई साथ सही साबित होते और वो मैडम का अगर टिकेट गलत था तो सारे आरोप उन पर लगते लेकिन इनके नशे में होने की वज़े से अगर वो मैडम गलत भी होंगी तो सारे सवाल जवाब अब इनको देने पड़ेंगे और इनके साथ जो कुछ भी विभागय कारवाई हुई होगी वो तो इनके साथ होनी ही है क्योंकि आप नशे में जॉब नहीं कर सकते और नशे में होकर आप रेलवे के यात्रियों को परिशान कर रहे है इस कंडिशन में रेलवे ने इस इंप्लॉई पर जरूर सकत कारवाई की होगी फिलाल दोस्तों आपके अनुसार यहाँ पर किसकी गलती है और ऐसा अगर आपके साथ होता है जो गलत है उसका साथ नहीं देना चाहिए और जो सही है उसका जरूर साथ देना चाहिए फिलाल आज के इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो लाईक जरूर करियेगा चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लिजे बिलता हूँ आप लोगों से किसी और नई वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ थैंक्यू सो मच फर वाचिंग दरेल यातरी चैनल एंड कीप सपोर्टिंग